नमस्ते। तो आज हम एक और रीडिंग करने वाले हैं और आज हम देखेंगे कि ट्वेल्व ट्वेल्व PORTAL में क्या कुछ एनर्जी है आपके पर्सन की, ठीक है। साल का आखिरी PORTAL है ये, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है ये PORTAL भी, ठीक है। सबके ऊपर इसका असर होता है, ज़्यादातर ट्विन फ्लेम जो होते हैं उनके ऊपर ज़्यादा असर होता है, लेकिन ऐसा ज़रूरी नहीं हम सबके ऊपर होता है, ठीक है। धरती के हर इंसान के ऊपर इसका असर होता है जो भी PORTAL आते हैं। तो देखते हैं क्या कुछ एनर्जी है। आपको फोकस करना है अपने पार्टनर के ऊपर, देखते हैं। तो सबसे पहले चेंज, आपके पर्सन के अंदर अब चेंज आ, देखो ओ माय गॉड, आपने देखा बारह बारह PORTAL, ट्वेल्व ट्वेल्व PORTAL की बात कर रहे हैं और देखो ये क्या चमत्कार है कि सबसे पहला कार्ड ही यहाँ पर बारह नंबर का है, ट्वेल्व नंबर का आ चुका है और चेंज आ चुका है। डेफिनेटली इस रिश्ते में अब बहुत ज़्यादा चेंज आने वाला है, आपके पर्सन के अंदर बहुत बदलाव हो रहे हैं, ठीक है। मुझे ऐसा लगता है कि इंसान सही डिसीजन नहीं ले पाता था। ये इंसान जाना था जापान, पहुंच गया चीन, ऐसी हालत हो गई थी इस इंसान की आज तक, ठीक है। कहीं और जाना था और कहीं और ही चला जाता था, कुछ और करना था कुछ और ही करता था। तो अब क्या होगा, ये इंसान सही डिसीजन ले पाएगा। ट्वेल्व, नंबर ट्वेल्व क्या है, सैक्रिफाइस, ठीक है। नंबर बारह सैक्रिफाइस बोलता है। तो अगर इस इंसान ने कभी भी आपके लिए कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया, तो अब, अब इस रिश्ते में आपके पर्सन आपके लिए एडजस्ट करेंगे, कॉम्प्रोमाइज़ करेंगे, सही डिसीजन वो इंसान ले पाएगा। ओके, और देखते हैं, बहुत ही खूबसूरत एनर्जी यहाँ पर आ चुके हैं, बहुत सारे बदलाव इस रिश्ते में अब आने वाले हैं। ओ माय गॉड, ओ माय गॉड, अब देखो <laughs> मिरर नंबर हो गया ना, यहाँ पर वन टू है, यहाँ पर टू वन है। मिरर कर रहे हो आप दोनों एक दूसरे को। मे बी जो आप सोच रहे हो वही आपके पार्टनर भी सोच रहे हैं, ऐसा हो सकता है। बहुत लोगों के साथ ये रेजोनेट होगा कि आप दोनों भी एक दूसरे को जैसे मिरर कर रहे हो। तो देखो यहाँ पर आपके पास्ट की जो भी एनर्जी है सब कुछ क्लीन होने जा रहा है, क्लीन। जो मनमुटाव है, जो भी झगड़े हैं, टेंशन है, जो कुछ भी हुआ है, वो सब कुछ क्लीन इट अप, एक नई शुरुआत की तरफ ये रिश्ता बढ़ने वाला है। और नंबर ट्वेंटी वन, नंबर ट्वेंटी वन क्या होता है, राजा और रानी। नंबर वन होता है राजा का और नंबर टू होता है रानी का, ठीक है। तो नंबर, अ, ट्वेंटी वन भी बहुत ही खूबसूरत यहाँ पर है कि जीत होगी, सक्सेस मिलेगा, ठीक है। और पुरानी एनर्जी अब क्लीन होते जा रही है। आपके पर्सन चाहते ही नहीं कि वो पास्ट की एनर्जी अब आप दोनों को बीच में कुछ रुकावट डाले। जो कुछ भी पास्ट में झगड़े हुए, टेंशन हुआ, जो कुछ भी हुआ, वो इस रिश्ते को, वो सब कुछ पास्ट की एनर्जी को भूल भाल कर इस रिश्ते में आगे बढ़ने के लिए तैयार है। नंबर ट्वेंटी वन का जो टोटल होता है थ्री होता है, तीन नंबर, तीन नंबर है गुरु का। इस pyaar में अब ग्रोथ आएगी।
ठीक है, बहुत ही ब्यूटीफुल कार्ड्स यहाँ पर आ चुके हैं गाइस। आप हील कर पाओगे, दोनों भी पास्ट के एनर्जी से निकल कर अब आगे बढ़ने के लिए रेडी हो, ठीक है। और देखते हैं और क्या है। और मन के जो भी जाले हैं, देखो हम दिवाली को घर की साफ सफाई करते हैं ना, क्यों करते हैं? क्योंकि घर के सारे जो जाले लगे हैं, तो जो भी कचरा होता है घर में, जो जाले होते हैं हम उसको निकाल देते हैं। बस वैसे ही होगा आप दोनों भी, और स्पेशली आपके पर्सन जो उनके मन में जाले लगे हैं वो उनको साफ करेंगे, ठीक है। और साफ सुथरे दिल से वो इस रिश्ते में एक नई शुरुआत करेंगे। Oh my God, oh my God, loyal heart, loyal heart, यही तो है, यही तो है आपके प्यार का जादू। इस इंसान को अब समझ में आ चुका है आप कितने लॉयल हो इस इंसान के लिए। अगर ये इंसान कभी पास्ट में आपके ऊपर शक करता था, ठीक है, कोई भी शक हो सकता है, तो डेफिनेटली ये इंसान उस गलतफहमी से बाहर निकल चुका है। इस इंसान को समझ में आ चुका है कि आप लॉयल हार्ट हो, आप उस इंसान को saccha pyaar करते हो, आपके जैसा प्यार उस इंसान को कोई और नहीं कर सकता, नहीं कर सकता। तो लॉयल हार्ट क्या बता रहा है कि इस इंसान ने अगर कोई गद्दारी की है आपके साथ, अगर इसने आपके साथ कोई बेईमानी कर दी, कुछ लोगों के साथ रेजोनेट होगा कि कुछ थर्ड पार्टी के लिए छोड़कर चला गया, अपने परिवार के लिए छोड़कर, कुछ भी हो सकता है। तो अगर इसने आपके साथ कोई नाइंसाफ़ी कर दी, कोई गद्दारी कर दी, तो ये इंसान अब पूरी ईमानदारी से इस रिश्ते को निभाएगा। नंबर थर्टी फाइव है यहाँ पर, three plus five number eight. Eight number पता है ना आपको, जस्टिस का है, कर्मा का है, शनि का है। आज भी आपसे बहुत प्यार करता है। अगर आप नो कॉन्टैक्ट में हो, अगर आपको लगता है कि इस इंसान के दिल में आपके लिए कुछ है नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इस इंसान के दिल में आपके लिए बहुत ज़्यादा प्यार है और ये प्यार अब आपको शो होगा। डेफिनेटली आपको अब नज़र आएगा कि वो इंसान आपसे कितना ज़्यादा प्यार करता है, ठीक है। और देखते हैं क्या कुछ आता है। Oh my God, go and create. Definitely अब ये पर्सन आपकी तरफ वापस आएगा, ज़रूर वापस आएगा, ठीक है। और ये रिश्ता जो है गॉड की, यूनिवर्स की ब्लेसिंग इस रिश्ते पर है, आप दोनों के ऊपर है, तो आपको चिंता करने की ज़रूरत ही नहीं है। अब ये पर्सन आपकी तरफ बढ़ेगा। नंबर फोर, हो सकता है कि इंसान बहुत ज़्यादा दिमाग से सोचता था, ठीक है, हमेशा दिमाग से चलता था, हमेशा दिमाग से सोचता था, तो अब यहाँ पर लॉयल हार्ट आ चुका। अब ये इंसान अपने दिल से ज़्यादा सोचेगा, दिमाग से कम, ठीक है। हो सकता है बहुत ही चैप्टर, बहुत ही स्मार्ट, ठीक है, दिमाग से खेल खेलने वाला इंसान हो सकता है। इसके दिमाग में हमेशा आप चल रहे हो लगातार, इसके दिमाग में बहुत थॉट्स चल रहे हैं। और ये इंसान इस रिश्ते को, ये जो कुछ भी दूरी आई है आप दोनों के बीच में, अब इन दूरियों को ख़त्म करने की कोशिश करेगा। ये रिश्ता बहुत ही ब्यूटीफुल एक नए सिरे से शुरू होने के लिए रेडी है। बहुत ही ज़्यादा यहाँ पर पावरफुल एनर्जी ऐसी है कि इंसान आपको मैनिफेस्ट कर रहा है। बहुत ही पावरफुल एनर्जी है कि वो इंसान जो भी दिमाग में उसके नेगेटिव ख्याल थे, वो जो कुछ भी बातें उसको बाहर निकालने की कोशिश कर रहा है, अपने दिल में जो मैल था, जो मनमुटाव थे, उसको मिटाने की कोशिश कर रहा है, मैनिफेस्ट करने की आपको कोशिश कर रहा है।
अब तक इस इंसान का हार्ट चक्रा जैसे कि ब्लॉक हो गया था और अब इस इंसान का हार्ट चक्रा ओपन हो रहा है आपके लिए, ठीक है। ये इंसान कुछ नए तरीके से इस रिश्ते की शुरुआत कर सकता है, कुछ क्रिएटिव तरीके से, कुछ आपको सरप्राइज दे सकता है। कहीं लॉन्ग डिस्टेंस अगर आप हो तो अचानक वो आपसे मिलने के लिए आ सकते हैं, कोई सरप्राइज दे सकते हैं, कहीं घूमने के लिए अचानक प्लान बना सकते हैं, आपको बता सकते हैं कि हमें ऐसे ऐसे जाना है, कुछ तो सरप्राइज देंगे और कुछ क्रिएटिव तरीके से, ठीक है, कुछ भी ऐसा हो सकता है अलग जो आज तक आप दोनों ने कभी किया नहीं, ऐसा कुछ अलग वो आपके साथ करना चाहते हैं और इस रिश्ते में एक नयापन लेकर आना चाहते हैं, एक बहुत ही ब्यूटीफुल इस रिश्ते को बनाना चाहते हैं आपके पार्टनर। बेफिक्र होना है आपको। अगर आपका पर्सन कई दिनों से बिल्कुल भी कांटेक्ट में नहीं था, अगर वो आपकी तरफ मुड़कर नहीं देख रहा था, तो अब ये इंसान आपकी तरफ मुड़कर देखेगा, ना कि सिर्फ मुड़कर देखेगा, तो इस रिश्ते में एक न्यू बिगिनिंग होने जा रही है। बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल एनर्जी यहाँ पर आ चुके हैं और गॉड की ब्लेसिंग तो आपके ऊपर है ही। नंबर 22 मास्टर नंबर है, नंबर 22, नंबर 12, नंबर 21, नंबर 35 का टोटल है 8 और नंबर 4, ये नंबर आपके लिए कुछ खास हो सकते हैं। ऐसा कुछ होने वाला है अब कि जिसकी आपने कभी उम्मीद भी नहीं की थी, अनएक्सेप्टेड, अनएक्सेप्टेड, जो आपने सोचा भी नहीं होगा। यूनिवर्स की तरफ से भी आपको कुछ गाइडेंस मिल सकती है, कुछ ऐसा गिफ्ट जो आप कई दिनों से मांग रहे थे भगवान से, जो कुछ भी आप मांग रहे थे, ऐसा कुछ आपको अब मिल सकता है। ब्लेस बता रहा है कि बहुत ही खूबसूरत एनर्जी यहाँ पर आई है। यहाँ पर बहुत लोग ऐसे हैं कि आपका जो रिश्ता है बहुत ही ज़्यादा आप, आप एक दूसरे के करीब आने वाले हो, इंटीमेसी, ठीक है, एक सैक्रेड relationship, ठीक है, जिसके लिए आप तरस रहे थे, जिस, जिस दिन के लिए आप तड़प रहे थे, वो दिन अब आने वाला है। अब आप इसमें डेवलपमेंट देखोगे और डीप डीप इंटीमेसी आप दोनों के बीच में होगी। और इमेजिन, आप में से जो भी लोग यहाँ पर इमेजिन कर रहे हो, ठीक है, मैंने आपको बोला कि आपके पर्सन आपको मैनिफेस्ट करने की कोशिश करें, वापस वही एनर्जी कि आपके पर्सन आपको मैनिफेस्ट करने की पूरी कोशिश कर रहे हैं, वो इंसान आपको इमेजिन कर रहा है। और देखो यहाँ पर रीजनरेशन है, रीजनरेशन क्या बताता है, रिकन्सिलेशन होने वाला है, रीयूनियन होने जा रहा है। बहुत जल्द ये एनर्जी आपको देखने को मिलेगी, बहुत जल्द। यहाँ पर बहुत ऐसे लोग हैं कि आप एक दूसरे को मैनिफेस्ट कर रहे हो और बहुत जल्द आपका रीयूनियन होने जा रहा है। इमेजिन बता रहे हैं कि आप एक दूसरे को इतने ज़्यादा मिस कर रहे हो, इतना ज़्यादा एक दूसरे को मिस कर रहे हो, एक थ्री डी लेवल से ऊपर आप दोनों एक दूसरे को फील कर सकते हो। मे बी आपके पर्सन अगर थ्री डी लेवल में है तो आप फोर डी लेवल में, आप फाइव डी लेवल में जा चुके हो। आप इस इंसान को बहुत ज़्यादा विजुअलाइज कर रहे हो, इमेजिन कर रहे हो, मैनिफेस्ट कर रहे हो, लॉ ऑफ अट्रैक्शन को अप्लाई कर रहे हो। और वाई, जो भी सवाल है, वाई क्या बता रहा है कि जो भी सवाल है अब आपके मन में, दोनों के भी मन में, उसके जवाब अब आपको यूनिवर्स देने जा रहा है। ये 12-12 PORTAL आपके लाइफ में बहुत सारे चेंजेस लेकर आने वाला है और बहुत लोग यहाँ पर ऐसे ही है कि आपका रियूनियन होने जा रहा है। तो ये इस रिश्ते की एनर्जी है। नंबर 31 खास हो सकता है, नंबर 22 और नंबर 20, नंबर 46, 4 + 6 10 नंबर, 1 नंबर, ठीक है। तो देख लीजिए, ओके, तो ये कुछ एनर्जी है और ये बहुत ही पावरफुल एनर्जी है।
अब यहाँ पर इतने सारे चेंजेस आने वाले हैं कि आप खुशी से पागल हो जाओगे, ठीक है। आपके जो भी सवाल है उसके जवाब अब मिलने वाले हैं। जो लोग भी कोई डिसीजन चाहते हो, कोई फैसला चाहते हो आपके पर्सन की तरफ से, तो ये रहा फैसला कि इस रिश्ते में अब रीयूनियन होने जा रहा है। आपके पर्सन ये फैसला करेंगे कि मुझे वो पास्ट के एनर्जी से बाहर निकलना है, जो कुछ भी हुआ पास्ट में मुझे नहीं जीना है, वैसे मैं उसके बिना नहीं रह सकता या नहीं रह सकती। और वो एक डिसीजन लेंगे, एक फैसला लेंगे कि उनको अब आपकी तरफ आना है। और इतनी खुशियाँ आपकी ज़िंदगी में आएगी कि आपने कभी सोचा भी नहीं होगा, ठीक है। जैसे कि खुशी से आप पागल हो जाओगे। मेजर अरकाना से देख लेते हैं, ठीक है, क्या कुछ एनर्जी है। मेजर अरकाना से देखते हैं आपके पर्सन की क्या हाल है, क्या चल रहा है। दी वर्ल्ड, मैंने बोला ना कि आप खुशी से पागल हो जाओगे। इस इंसान को ये एहसास हो रहा है कि उसके बिना दुनिया अधूरी है, वही सब कुछ है मेरा, उसके बिना कुछ भी नहीं और मैं नहीं रह सकता उसके बिना। तो ये कुछ एनर्जी आपके पर्सन की है कि आप ही उस इंसान की दुनिया बन चुके हो, आप ही उस इंसान का सब कुछ बन चुके हो और वो आपके बिना रह ही नहीं सकता, बिल्कुल नहीं रह सकता। दी वर्ल्ड की एनर्जी ने सब कुछ बता दिया कि आप इस इंसान के लिए क्या हो। Oh my God, oh my God, oh my God. अब इससे बेस्ट कार्ड कोई और हो नहीं सकता। और बॉटम में आप विश्वास नहीं कर पाओगे कि इंसान कितने फास्ट आपकी तरफ आने वाला है और कैसे आपको जस्टिस देने वाला है। इस इंसान को एहसास हो रहा है कि वो मेरी दुनिया थी और मैंने उसको ही हर्ट कर दिया, मैं अपनी दुनिया से ही जैसे दूर जा रहा था, तो मुझे अब अपनी दुनिया की तरफ जाना है, मुझे उसके साथ जस्टिस करना है। ये बहुत ही ब्यूटीफुल एनर्जी यहाँ पर आ चुकी है गाइस, बोलने के लिए कुछ रहा नहीं, कितना ज़्यादा ब्यूटीफुल कार्ड्स यहाँ पर आ चुके हैं, जस्टिस, दी वर्ल्ड और यहाँ पर है चैरियट, ठीक है। और बॉटम में देखो द टावर, इस इंसान को बहुत ज़्यादा ट्रिगर भी होने वाला है, बहुत ज़्यादा। यहाँ पर ऐसे ही लोग हैं कि आपके साथ कुछ तो गलतफहमी हुई है आप दोनों के बीच में, या कुछ लोगों के साथ बहुत बड़ा धोखा हुआ है कोई, क्योंकि दी टावर की एनर्जी बॉटम में आई है। तो मुझे ऐसा लगता है कि जो कुछ भी हुआ, ठीक है, अब उसमें से हील करके आगे बढ़ना है। ट्रिगर मिल सकते हैं इस इंसान को, यूनिवर्स की तरफ से कुछ ऐसे संकेत मिलेंगे कि तुम्हें उसकी तरफ जाना है, तुमने उसको अपने से दूर करके बहुत ज़्यादा बुरी हालत में, मतलब आपका जो हाल है ना, दी टावर की एनर्जी जो यहाँ पर आ चुकी है, तो ये बता रही कि आप किस हाल में जी रहे हो, कैसे जी रहे हो। और दी टावर की एनर्जी ने बता दिया कि बहुत ही ज़्यादा बिग चेंजेस और सडनली चेंजेस इस रिश्ते में पहले भी आए थे और अब आएंगे। अब जो पहले हुआ है अब उसके अपोजिट होगा, जस्टिस होगा, ठीक है। पहले क्या हुआ कि इस इंसान ने आपको अंदर से तोड़ दिया, मे बी कोई कुछ भी, जो कुछ भी नाइंसाफ़ी इसने की है, क्योंकि जस्टिस का कार्ड आ चुका है, तो यहाँ पर बहुत ऐसे ही चांसेस है कि कुछ तो गलत हुआ है यहाँ पर, ठीक है। तो ये बहुत बड़ा ट्रिगर भी मिल सकता है इस इंसान को कि तुमने ये क्या किया, जिससे तुमने प्यार किया और जिसने तुमसे इतना ज़्यादा प्यार किया, तुमने उसको ही धोखा दे दिया, तुमने उसको ही खुद से दूर कर दिया, तुमने उसको ही बर्बाद कर दिया। तो ये जो इस इंसान को गिल्ट है, रिग्रेट है, ये इतना ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा हाई हाई इमोशंस हो रहे हैं आपके पर्सन के। और अब उस इंसान को लगेगा कि नहीं, मुझे उसकी तरफ जाना ही पड़ेगा, ज़रूरी बन गया है जाना, ज़रूरी हो गया है उसको जस्टिस देना। और द चैरियट, फास्ट एक्शन, अब बहुत ज़्यादा मूवमेंट होने वाले हैं, बदलाव आने वाले हैं, चेंजेस आने वाले हैं इस रिश्ते में। बहुत ही ब्यूटीफुल एनर्जी यहाँ पर आ चुके हैं, ठीक है। अब टैरो से देख लेते हैं। जस्टिस का कार्ड लिब्रा की एनर्जी है, यहाँ पर कैंसर है, यहाँ पर स्कॉर्पियो भी है, सारी की सारी राशि है गाइज, ठीक है। और देखो पेज ऑफ वॉन्ड्स, अब तक ये इंसान आपसे बात नहीं कर पा रहा था, ठीक है। अब तक ये इंसान चाह कर भी उसको आपसे बात करके बहुत हैप्पीनेस, बहुत खुशी मिलती है, और उसके बावजूद भी वो इंसान आपसे बात नहीं कर पा रहा था। लेकिन अब, अब वो इंसान अपने आप को रोकेगा नहीं, ठीक है। ऑनलाइन बात हो सकती है बहुत लोगों की, बहुत ज़्यादा। राशि एरीज ली वो सैजिटेरियस है यहाँ पर। द चैरियट की एनर्जी वापस आई है। क्या बताऊँ मैं आपको कि ये इंसान कितना फास्ट एक्शन लेने वाला है आपकी तरफ, ये इंसान कितना फास्ट आपकी तरफ अब बढ़ने वाला है। ये 12-12 का PORTAL आपके रिश्ते में बहुत ज़्यादा खास असर करने वाला है। द चैरियट की एनर्जी है यहाँ पर नंबर सेवन, स्पिरिचुअल। आप बहुत स्पिरिचुअल हो और इस इंसान को जो अपने अंदर की जो कमियां हैं उसका एहसास होने जा रहा है कि उसने क्या कर दिया, और देखो आपके बिना उसका कैसा हाल बन चुका है। फाइव ऑफ पेंटाकल्स, उसको ये एहसास हो जाएगा कि उसका जिसने सपोर्ट किया उसको, जिसने, हो सकता है कि जब आप इस इंसान की ज़िंदगी में गए थे तो ये इंसान कुछ ठीक हालत नहीं थी इसकी, आपने इस इंसान को बहुत बुरी कंडीशन से बाहर निकाला है। ऐसे कुछ लोगों के साथ रेजोनेट हो सकता है। कुछ लोगों ने ऐसा हो सकता है आपने इस इंसान को फाइनेंशियल बहुत सपोर्ट किया। इस इंसान को यह एहसास होगा कि अब उसके बिना कुछ भी नहीं है। ये जो अकेलापन है इसको खाने को दौड़ जाएगा। ये जो अकेलापन है इस इंसान को आपकी तरफ खींच कर लेकर आएगा कि आपकी यादें जैसे कि परेशान कर करके रख देगी इस इंसान को। नंबर फाइव यहाँ पर है एस ऑफ पेंटाकल्स, और वो इंसान आपको एक सॉलिड ऑफर देने वाले हैं। बहुत लोग यहाँ पर ऐसे हैं कि आपने कई दिनों से इंतज़ार किया एक सॉलिड कमिटमेंट का, ऑफर का, लेकिन नहीं हो रहा था, लेकिन अब ये होगा, ठीक है। आपको पॉजिटिव रहना है और इस रीडिंग को अपनी मानना है कि ये मेरे साथ होगा, डेफिनेटली होगा। तो एस ऑफ पेंटाकल्स की एनर्जी क्या बता रही है कि ये जो 12-12 का PORTAL है बहुत ऐसा असर करेगा कि रियूनियन, रिकन्सिलेशन होने जा रहे हैं और ये पर्सन आपको कमिटमेंट देने वाला है, एक सॉलिड ऑफर देने वाला है। मे बी अब तक इस इंसान के हाथ में ऐसा कुछ नहीं था, वो आपको ऑफर नहीं दे पा रहा था, उसके पास कुछ देने के लिए था ही नहीं, लेकिन अब उसके पास आपको देने के लिए एक सॉलिड ऑफर है और वो उस ऑफर को लेकर आपकी तरफ आ रहा है। द चैरियट, बहुत फास्ट, ठीक है। अब आपके लिए गाइडेंस देख लेते हैं, आपके लिए क्या गाइडेंस है। सबसे पहले बैलेंस करना होगा खुद को, ये ज़रूरी है, ये हमेशा ही आता है, बार बार आता है कि आप बैलेंस ही नहीं कर पाते हो, और एंजल आपसे कहती है कि आप बैलेंस करो, ठीक है। और क्या है, विजडम, देखो गाइस, बार बार यही आता है कि आप में बहुत विजडम है, भगवान ने आपको विजडम दिया है, आप इस्तेमाल क्यों नहीं कर रहे हो? अपने विजडम का इस्तेमाल करो, आप बहुत आगे जा सकते हो। और फॉरगिवनेस, ये तो आना ही था। देखो अब इस इंसान ने आपके साथ जस्टिस नहीं किया, बराबर, ठीक है। अब ये इंसान वापस आ रहा है, ऑफर लेकर आ रहा है, रिकन्सिलेशन होने जा रहा है, तो क्या ज़रूरत है? फॉरगिवनेस की ज़रूरत है। सिर्फ इस इंसान के बारे में नहीं, आपके लाइफ में आपको किसी ने भी धोखा दिया हो, किसी ने भी आपके साथ गलत किया हो, उस इंसान को माफ़ करने की आवश्यकता है, वो कोई भी हो सकता है। क्योंकि जब तक हम इसको माफ़ नहीं करेंगे तब तक हमारा दिल का जो बोझ है ना वो हल्का भी नहीं होगा, हम आगे नहीं बढ़ पाएंगे, ठीक है। तो उस इंसान के लिए ना सही, हम खुद के लिए उस इंसान को माफ़ करें तो बेहतर होगा, ठीक है। और देखते हैं क्या गाइडेंस है आपके लिए। यहाँ पर है ट्रिपल मून। आपको एक्सेप्ट करना है, यूनिवर्स ने बहुत कुछ दिया है, आप एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे हो, बहुत ज़्यादा गिफ्ट दिए हैं आपको, आपके अंदर ऐसी क्रिएटिविटी बहुत ज़्यादा है, और आप ना खुद को पहले तो स्वीकार करो कि आपके अंदर कितना ज़्यादा टैलेंट है, आप मानते ही नहीं हो, आप तो खुद के ऊपर विश्वास ही नहीं रख पाते हो। हम्म, ओके, हैप्पी love, वाह, बहुत ही यहाँ पर ब्यूटीफुल कार्ड यहाँ पर आ चुका है कि हैप्पी love. देखो आपके प्यार में अब स्टेबिलिटी भी आएगी और खुशियाँ भी आएगी, आप खुशी से पागल होने वाले हो आने वाले कुछ दिनों में, ठीक है। और कुछ लोगों के लिए यहाँ पर गुड फ्रेंड्स, नए नए फ्रेंड्स आपके लाइफ में आएंगे जो आपको सहारा देंगे, साथ देंगे आपका, ठीक है। और यहाँ पर है द परफेक्ट नाइट। आज की जो रात है, अगर आपको कुछ भी मांगना है, जो कुछ भी आप भगवान को मांगना चाहते हो, आज रात आप उसको मांग सकते हो। ये परफेक्ट टाइम है आपके लिए, ठीक है। शाम को या रात को अगर कोई कैंडल स्पेल वगैरह करना है, कुछ भी करना है तो आप वो कर सकते हो आज। शायद आप खुद भी नहीं जानते कि आप कितने ज़्यादा लकी हो। भगवान ने आपको बहुत लकी बनाया है, भगवान के चाहते बच्चे हो आप, लेकिन आप विश्वास नहीं कर पाते हो, ये अलग बात है। इतने ज़्यादा पावरफुल इंसान हो कि आप इस दुनिया में एक प्रकाश लेकर आ सकते हो, आप दुनिया बदलने की ताकत आपके अंदर है, लेकिन आप हो कि खुद को भी नहीं बदल रहे हो। ये क्या कर रहे हो आप? बदलो, खुद के अंदर चेंज लेकर आओ, ठीक है। आई होप आपको रीडिंग पसंद आई होगी। Like, share and subscribe. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।